ट्रंप की भारत यात्रा भले ही काफ़ी विलंब हुआ हो, बट एक अच्छे समय पर आज संपन्न हो रहा है। भारत और अमेरिका के बीच जो द्विपक्षीय संबंध है वे पिछले कई वर्षों से बहुत अच्छी गति से आगे बढ़ रहे हैं। पहले ट्रंप, पहले ओबामा जी के समय, उसके बाद जब सत्रह से जब ट्रंप की सरकार आई, उस समय से हमारे द्विपक्षीय संबंधों में काफ़ी प्रगति हुई है। ऐसे में ट्रंप का पहला मेड इन विजिट India में होना बहुत महत्वपूर्ण है और भारत और अमेरिका के संबंधों में काफ़ी महत्वपूर्ण नई आगे बढ़ने वाले कदम लिए जाएंगे। नमस्ते ट्रंप का कार्यक्रम एक भव्य समारोह समारोह के रूप में गुजरात में संपन्न होने वाला है। अभी तक का जो उपलब्ध कार्यक्रम के मुताबिक 24 तारीख को जब ट्रंप अहमदाबाद पहुंचेंगे, वहां से मोढेरा स्टेडियम तक की दूरी हमारे प्रधानमंत्री जी के साथ जब वे जाएंगे तो सड़क के दोनों तरफ लाखों की संख्या में देश की जनता उनके स्वागत करेंगे और स्टेडियम में भी एक भव्य कार्यक्रम नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम संपन्न होने वाला है। भारत अमेरिका के संबंधों के महत्व को ध्यान में रखकर इन संबंधों का एक बहुत बड़ा जो योगदान हिस्सा हमेशा रहा है, जो लोगों का पीपल टू पीपल संबंध जिसको कहते हैं, वो रहा है। उसमें उसको ध्यान में रखकर प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस प्रकार का एक कार्यक्रम को विजिट में जोड़ा है। ये हमारे द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने में बहुत महत्वपूर्ण बनेगा। सीएए हो, 370 हो, भारत के आंतरिक मामले हैं। इन पर अगर किसी देश के नेता को कोई जानकारी चाहिए तो देने के लिए हमारे डिप्लोमेटिक कोर हमेशा तैयार रहा है, दिए भी है। भारत में कई नेता आते भी रहे। परसों रिपब्लिक डे के परेड में ब्राजील के राष्ट्रपति उप, उपस्थित थे। इसलिए किसी ने इस कारण से अपना यात्रा रद्द किया हो, ये बात सच नहीं है। और ट्रंप की यात्रा को कोई डोमेस्टिक मुद्दों से जोड़कर देखने का कोई कारण नहीं है। ट्रंप भारत आने का कार्यक्रम पहले भी बना था, किसी कारणों के, उनके लोकल कारणों के चलते हो नहीं पाया था। अब उनका कार्यक्रम तैयार हो, तय हुआ है। देखो भाई, दो देशों के बीच ट्रेड को लेकर तमाम मुद्दों पर हमेशा चर्चाएं चलते रहती है, उसको विवाद कभी नहीं कहना चाहिए। हर देश दूसरे देश के साथ ट्रेड में ज़्यादा रियायतें चाहता है तो बातचीत चलता है। इसी प्रकार हमारा अमेरिका के साथ कई विषयों पर बातचीत चलते रहता है। पर जहाँ तक ट्रेड का प्रश्न है, ट्रेड को एक नए ऊंचाई पर ले जाने के लिए अब होने वाले ट्रंप का विजिट एक महत्वपूर्ण विजिट के रूप में साबित होगा, ऐसा हमारा विश्वास है। आइडियली अपोजिशन विदेश नीति के मामलों में एक बाई पार्टीसान कॉन्सेंसस पर चलना चाहिए। इस देश का दुर्भाग्य है कि एक महत्वपूर्ण विदेशी नेता का विजिट के अंदर भी अपने क्षुद्र स्थानीय राजनीति चलाने का प्रयास अगर विपक्ष कर रहा हो तो यह दुर्भाग्यपूर्ण है। ट्रंप के विजिट को सक्सेसफुल करने के लिए जो कुछ भी कदम उठाना था वो कदम उठाकर उसको अच्छा बनाने का प्रयास सरकार करेगा। सरकार की जिम्मेदारी है, विदेशी मेहमान जब भारत आते हैं तो भारत की छवि अच्छा हो, उस उद्देश्य से जो भी उचित कदम उठाना है वो उठाया जाएगा।